नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप पेपर वाइज और टॉपिक वाइज एडिटोरियल के आर्टिकल्स की वीडियोस को देख सकते हो प्लेलिस्ट में जाके। डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन कोर्सेज के बारे में। आप video dot only I A S dot in पर जाके, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ये सारे कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हो। Political science course, current affair test series, mains booster programme. और अगर आपको कोई डाउट हो इन कोर्सेज से संबंधित तो आप अपना डाउट सेंड कर सकते हो only I S sales at the rate Gmail dot com पर। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल पार्टीशन से संबंधित है। जीएस पेपर वन के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। आर्टिकल इस बात पर केंद्रित है जिन्ना का कितना बड़ा रोल था, मोहम्मद अली जिन्ना का कितना बड़ा रोल था इंडिया के बंटवारे में। देखो, अभी तक कन्वेंशनल विजडम जो आती है आयशा जलाल की उन्नीस सौ पचासी की एक बुक से आती है, the soul spokesman. इस बुक में कहा गया है मोहम्मद अली जिन्ना पाकिस्तान के मुद्दे को इस्तेमाल करना चाहते थे इंडियन मुस्लिम्स के लिए एक बेटर डील सुरक्षित करने के लिए। अल्टीमेट इंटेंशन मोहम्मद अली जिन्ना का बंटवारा नहीं था, बस वो डर दिखाना चाहते थे कि मुझे पाकिस्तान चाहिए, मुझे पाकिस्तान चाहिए। उनका मेन इंटेंशन था बार बार पाकिस्तान का डर दिखा के इंडियन मुस्लिम्स के लिए एक बेहतर डील सिक्योर करना। लेकिन मोहम्मद अली जिन्ना का ये मूव बैकफायर कर गया, यानी पाकिस्तान की डिमांड करते करते वो इतना आगे चले गए कि आखिरी फेस में, यानी आज़ादी से ठीक पहले, कांग्रेस ने कहा ठीक है आप पार्टीशन ले लीजिए, मतलब आप पाकिस्तान ले लीजिए। तो उस समय मोहम्मद अली जिन्ना के पास कोई चारा नहीं रहा। कहने का एसेंस ये है, आयशा जलाल की बुक के अनुसार आखिरी फेस में कांग्रेस पार्टीशन चाहती थी, यानी मोहम्मद अली जिन्ना का जो मूव था पाकिस्तान की धमकी देना का, वो मूव बैकफायर कर चुका था। लेकिन देखो, इस कन्वेंशनल विजडम के अगेंस्ट हाल ही में एक नई बुक पब्लिश हुई जिसका नाम है क्रिएटिंग ए न्यू मदीना। ये बुक लिखी गई है वेंकट धुलीपाला के द्वारा। वेंकट धुलीपाला का कहना है अपनी इस बुक में क्रिएटिंग ए न्यू मदीना दो हज़ार पंद्रह, जिन्ना सोच समझ के काम कर रहे थे, वो हमेशा से ही पाकिस्तान चाहते थे। यानी आयशा जलील जलाल की बुक में यह कहना वो सिर्फ एक बार्गेनिंग चिप की तरह इस्तेमाल कर रहे थे पाकिस्तान के मुद्दे को, जो कि बाद में बैकफायर कर गया, ये सही नहीं है। जिन्ना हमेशा से ही पाकिस्तान को ही चाहते थे। जिन्ना ने एक बार यह भी स्टेटमेंट दी थी कि मैं वो उन तीन प्रोविंसेस को सेक्रीफाइस करने के लिए तैयार हूं जहां पर मुस्लिम्स माइनॉरिटीज में हैं, उन छह प्रोविंसेस के लिए जहां पर मुस्लिम मेजोरिटीज में हैं। कहने का एसेंस क्या हुआ? कहने का एसेंस ये हुआ, जिन्ना की ये ये रणनीति थी कि वो प्रोविंसेस जहां पे मुस्लिम माइनॉरिटीज में हैं वो इंडिया ले ले, लेकिन वो प्रोविंसेस जहां पे मुस्लिम मेजोरिटीज में हैं उनको अलग करके मैं अलग से देश बनाना चाहता हूं, यानी एक न्यू मदीना बनाना चाहता हूं। मतलब पाकिस्तान का ही दूसरा नाम न्यू मदीना आप कह सकते हो। वैसे मदीना कहाँ है? मदीना वैसे है सऊदी अरेबिया में, जो मुस्लिम्स का पवित्र स्थल है। इन दोनों बुक्स के आर्ग्यूमेंट्स को असेस करने के बाद, एनालाइज करने के बाद राइटर अब अपना आर्ग्यूमेंट देते हैं। राइटर कहते हैं दोनों बुक्स के आर्ग्यूमेंट्स में कुछ ना कुछ सच्चाई है, मतलब थोड़ी बात आयशा जलाल की सही है और थोड़ी बात वेंकट धुलीपाला की भी सही है।
राइटर के अनुसार एक्चुअल में मोहम्मद अली जिन्ना न्यू मदीना यानी पाकिस्तान के मुद्दे को आज़ादी से पहले इस्तेमाल करना चाहते थे मुस्लिम्स की सिंपैथी गेन करने के लिए, और मुस्लिम माइनॉरिटी प्रोविंसेस खास करके उत्तर प्रदेश जैसे प्रोविंसेस में मुस्लिम्स की सपोर्ट हासिल करने के लिए। क्योंकि देखो नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस वहां पे कांग्रेस मिनिस्ट्री थी और पंजाब बंगाल जहां पे मुस्लिम्स थे, इन दो लार्जेस्ट मुस्लिम मेजोरिटी प्रोविंसेस में जो रीजनल पार्टीज थी, फॉर एग्जांपल उस समय एक पार्टी हुआ करती थी यूनियनिस्ट पार्टी। यूनियनिस्ट पार्टी के जो मुस्लिम लीडर्स थे वह मोहम्मद अली जिन्ना को फटकने नहीं देते थे। वो हिंदू पार्टीज के साथ और सिख पार्टीज के साथ गठबंधन करने को तैयार थे, लेकिन मोहम्मद अली जिन्ना की बात मानने को तैयार नहीं थे। इसी वजह से वो प्रोविंसेस जहां पे मुस्लिम माइनॉरिटीज में थे वहां पर मुस्लिम मोहम्मद अली जिन्ना न्यू मदीना यानी पाकिस्तान के इश्यू का इस्तेमाल करके उनकी सपोर्ट हासिल करना चाहते थे। राइटर के अनुसार एक्चुअली मोहम्मद अली जिन्ना एक प्रकार का फेडरेशन चाहते थे। जैसे देखो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका अभी फेडरेशन है, पचास राज्यों ने मिलकर एक देश का निर्माण किया है और उसका नाम है यूनाइटेड स्टेट्स अमेरिका। इसी प्रकार का लूज फेडरेशन चाहते थे मोहम्मद अली जिन्ना, जिसमें सेंटर वीक हो यानी सेंटर के पास ज़्यादा पावर्स नहीं हो और एक देश हो लेकिन एक देश के अंदर दो एंटिटीज हों, एक हो पाकिस्तान और दूसरा हो इंडिया। पाकिस्तान अपने आप को अच्छे से गवर्न कर सके इसके लिए पावर होनी चाहिए इस एंटिटी के पास, और इंडिया अपने आप को अच्छे से गवर्न कर सके ऑटोनॉमी होनी चाहिए इंडिया के पास भी, और ऊपर एक लूज सेंटर हो, सेंटर के पास दो तीन चीजें हो सिर्फ, एक डिफेंस, एक फॉरेन पॉलिसी, एक कम्युनिकेशन। इस प्रकार का फेडरेशन चाहते थे मोहम्मद अली जिन्ना। और कैबिनेट मिशन जब आया उन्नीस सौ छियालीस में, कैबिनेट मिशन ने इसी प्रकार का कुछ प्रोविजन किया था, जैसे रिलीजियस मेजोरिटीज के आधार पर स्टेट्स को विभिन्न कैटेगरीज में डाला गया था। कैबिनेट मिशन का प्लान काफी पसंद आया था मोहम्मद अली जिन्ना को और इसी वजह से मोहम्मद अली जिन्ना ने इस प्लान का समर्थन किया था। लेकिन उन्नीस सौ छियालीस तक देर काफी ज्यादा हो चुकी थी। उस वक्त जवाहरलाल नेहरू और वल्लभ भाई पटेल का तर्क यह था इस प्रकार का फेडरेशन बनाया जाए जिसमें सेंट्रल गवर्नमेंट वीक हो और कोई यूनिटी ना हो, उससे तो अच्छा है पार्टीशन ही हो जाए। तो जवाहरलाल नेहरू और वल्लभ भाई पटेल ने जब पार्टीशन की मांग को मान लिया तो मोहम्मद अली जिन्ना के उम्मीदों पर पानी फिर गया था, ऐसा कहा जाता है राइटर के द्वारा। देखो मोहम्मद अली जिन्ना को पावर बहुत ज़्यादा पसंद थी, वो पावर चाहते थे, तो इसी वजह से महात्मा गांधी ने सजेशन दिया था उस समय जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल को कि आप इनको देश को एक रहने दीजिए और मोहम्मद अली जिन्ना को प्रधानमंत्री बनने दीजिए एक देश का। लेकिन जवाहरलाल नेहरू और बाकी लीडर्स ने महात्मा गांधी के इस सजेशन को नहीं माना था।
अगर सजेशन मान लिया जाता जवाहरलाल नेहरू और बाकी लीडर्स के द्वारा महात्मा गांधी का, तब ये पता लग सकता था कि मोहम्मद अली जिन्ना वास्तव में पार्टीशन चाहते थे या फिर नहीं चाहते थे। तो पार्टीशन से संबंधित हमने ये आर्टिकल डिस्कस किया। क्वेश्चन देख लीजिए जो आपको अटेम्प्ट करना है। Discuss the factors which played a important role in partition of British India. किन फैक्टर्स की वजह से ब्रिटिश इंडिया का पार्टीशन हुआ, इस प्रकार का क्वेश्चन पहले यू पी एस सी के द्वारा पूछा जा चुका है। लेकिन क्वेश्चन का एक सेकंड पार्ट है, also briefly discuss Jinnah's role in partition of British India. मतलब पहले तो आपको जो भी फैक्टर्स हैं उनको डिस्कस करना है और बाद में दूसरे पार्ट में जिन्ना के स्पेसिफिक रोल को डिस्कस करना है ब्रिटिश इंडिया के पार्टीशन में। दो सौ पचास वर्ड्स में आपको इस क्वेश्चन का आंसर करना है। चलते हैं आगे। तो इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.